हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माइ स्टड़ी फीट चैनल दोस्तों प्रिविएस येर में इतने भी कोस्टेंज पूछे गये हैं फिजिकल एजुकेशन कंपेटिटिव जॉम्स में TGT, FGT, KVS, NVS, CLT में उन्स सभी कोस्टेंज को टॉपिक वाइच आपके समझ छे प्रस् सिलबस के XV कोर्डिंग करना चाहते हैं मेरे चैनल पर सभी वीडियो उन्स वीडियो को वाश्ट करके आप अपने प्रिप्रिएशन को वेहतरीन बना सकते हैं तो दुश्तों चले चलते हैं आज की प्रश्णों की स्धृंखला के तरफ सब्सch चाह के सिभ्या रिएश सारि सारीक सक्रियता में छात्र की भागिदारी को अच्छा बढ़ावा देता है तो इसमें से कौन है दोस्तों तो इसमें आपसा नंबर सी करेक्ट हो जाएगा विभिन प्रकार के गतिवीधियों में भाग लेने के लिए आवस्ट्रेक मूल कोसलों को हासिल करना आजीवन सारीक स सक्रियता में छात्र की भागिदारी को अच्छा बढ़ावा देता है नेक्स्ट कोस्टन है कि एक सामान्य नियम के मुताबिक बच्चों को इससे ज्यादा प्रसिचर नहीं देना चाहिए तो दोस्तों आपसा नंबर डी यहां पे करेक्ट हो जाएगा और तालिस से चोबि प्रसिचर नहीं देना चाहिए नहीं तो सरी बच्चों के सरीर में अन्य नुक्सान दायक प्रभाव पढ़ने का खत्रा रहता है कोई भी चीज दोस्तों आसकता से अधिक खत्रनाक होता है नेश्ट कोश्चन है निम्ने में से कौन शा बिंदू सारीरिक सिच्चा को एकेडमिक बिशे बनाने में शहयोगी है वैज्यानिक सिधान की खेल अधारिक पाठेकम की मानुवी दिश्टी को की दासनिक आधार तो दोस्तों यहाँ पर आफसर नमबर ए बैज्यानिक सिधान्त ही ऐसा है जो सारी सिच्चा को एकेडमिक बिशे बनाने में शहयोगी है निफ्ट कोशन है निमने लिखी ते मेंशे कौन सार सोध करता के अनुसंधान के और साधार और बौधिक कोशल को दर्शाता है तो दोस्तो कोई सुध करता है उसका और सधा बौधिक कौसल क्या होगा कि उसको हम देख के बता सकती है कि इसके अंदर और सधा बौधिक कौसल है तो यहां पे दोस्तो आपसन नंबर डी हो जाएगा बैक्तिगत और जिग्यासा जिसके में और जिग्यासा हो और दोस्तो एक अनुसंधान या सुध करता के चिंतन की एक सूब यह परिस्कित बिधी होता है जिसके अंतर गत किसी समर्श्या के शमाधान के लिए बिस्ष्ट उपकरणों यह प्रक्रियाओं का परियोग नहित होता है बैक्तिगत और लोकौन और जिग्यासा सुध करता के अनुसंधान के और सधारा बौधिक कौसल को दर्शाता है नेक्ष्ट कोश्चन है आदेश का संबंध है जैसा कि सब आप सबको पता होगा कमांड आदेश का किसे संबंध है कमांड तो सारे सिच्छा में सिच्छ विधियों में बहु सारे विधि अपनाई जाती है जैसे कि प्रदर्शन विधि व्याख्यान विधि कमांड विधि तो एक कमांड विधि भी है इसके अंदर आदेश द्वरा विधियार्थियों को बता जाता है कि क्या कब और कैसे करना है ठीक है नेक्ष्ट कोश्चन है सारिक सिच्छ के में गूर होने चाहिए निपूर दोस्तों यहां पर अप्सान नंबर डी उप्योक्त सभी सही है नेक्ष्ट कोश्चन है सारिक सिच्छा के शिधान निम्ने लिखित में से किस पर जादा आधारित है अनुभायों सोजबूष की परंपरायम रित्यां की प्रक्रिया से समधित वग्यानिक नियम की दाशनिक दोस्तों यहां पर अप्सान नंबर सी करेक्ट हो जाएगा प्रक्रिया से समधित वग्यानिक सारिक सिधान वग्यानिक मानदंडों के अधार पर विक्सित किये गए हैं जिससे बालक का सारिक यों मानसिक विकार शार्षात हो शकी सारिक सिधान के आधार भूतों को सकती प्रदान करते हैं कौन सकती प्रदान करता है सारिक सिधान के अधार भूतों को तो वग्यानिक तत्थ आपसन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा लच्छ प्राप्ति के लिए जिन चरणों से गुजरना पड़ता है वे हैं तो दोस्तों यहां पर आपसम नंबर A करेक्ट हो जाएगा उद्देश से यानि अब्जेक्टिव दोस्तों विभिन उद्देश से एक विशेश लच्छ की तरफ जाते हैं लच्छ प्राप्ति के लिए किन चरणों से गुजरना पड़ता है उद्देश्यों से बिना उद्देश्य की लच्छ को प्राप्त करना आशान नहीं है समाने तोर पर उद्देश्य लच्छियों की तुल्ला में अधिक विशिष्ट और आशान होते हैं उद्देश्य से बुनियारी उपकरण है जो सभी नियोजन और नितिक गोतिवीदियों को रिखांकित करते हैं दोस्तों जैसे कि आप किसी मान लेजिए आप TGT की या ELT की तैयारी कर रहे हैं उस क्यों कर रहे हैं उस एक्जाम्स को आपको क्वालिफाई करना है एक गवर्मेंट जाब लेना है इससे पहले जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं चोटे चोटे लच्छियों को पुरा कर रहे हैं आज इस पार्ट को पुरा करना है कल इस पार्ट को इस सब उद्यस से हैं आपके ईक्जाम को कौलिफाइ करने की तरफ ठीक है साररिक सिच्छा का लच्छ क्या है तो सरवांगी बिकास में सभी कुछ आ जाता है यहां पर अप्सन नंबर सी मनुष्ची का सरवांगी बिकास सारे सिच्छा का मुख्य लच्छ है नेक्स कोश्चन है भारत में अध्यापक सिच्छा के संबंद में साररिक सिच्छा का लच्छ क्या था दोस्तों इसके आरंब शेही लगभग निधायत रहा है आपसन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा नेक्स कोश्चन है श्वास्ति सिच्छा में हमारे प्रयास इस दिशा में होना चाहिए ताकि लोगों को निधन लिखित में सहायता मिल सके तो किस दिशा में होना चाहिए निड़े करना तथा बिकल्प का चयन करना आपसन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा नेक्स कोश्चन है दोस्तों कि सारेरिक सिच्छा का एक प्रमुख लच्छ सारेरिक सच्छमता है सारेरिक सच्छमता का चरड़ दर चरड़ उपागम है आपको चरड़ दर चरड़ उपागम बताना है यहाँ पे यानि क्रम वाइस चेटप करना है तो दोस्तों यहाँ पर पहला है A है सारीक कारे कलाप और ब्यायाम करना B है सच्छंता और सारीक कारे कलाप का स्वव आकलन और स्वन यूजन करना C है सारीक कारे कलाप का अभिगम D है सारीक कारे कलाप में जीवन प्रयांत निसन लगनता तो दस्तों किसी में आप देली बेसेज पर करेंगे तो ही आप उस चीजमें जिवन प्रेत में सरनलंगता हो पाईगा आपका प्रन्परेत प्रेतरnya कारेकलाब आपका सबसे लाश्ट में होगा क्रम में मतलब दिमाग लगा कि आप इसको चार सकते हैं सबसे लाश्ट में होगा सबसे पहले क्या होगा आपको यह देखना है तो सबसे पहले होगा आपका B सच्छम्ता और सारी कारे कलाप का स्वा आकलं और स्वा नियूजन करना सबसे पहले उसको आप देखेंगे स्वा आकलं करे करना है ठीक है उसके बाद आहिएका है आप स्न॥ सारी कारे-कलाब का अभी कर अब देखेंगे क्या-क्या करना है ठीक है और हुड में सारी कारेकलाप और अब ऐयाम करीगे इफ़ीडे धीन करना हैus लंगता रहेंगे, कि हम इसको अभ्धिवन परेतने करना है, यहाँ पर आफिसा नंबर 1 करेquar्ट हो जाएगा, next question है, पता लगाए, कौन सा सिखने का नियम नहीं है, तो दोस्तो आप सही answer टिक कर दिये होंगे यहां पे प्रतिक्रिया का नियम सीखने का नियम नहीं है जबकि तयारी का नियम प्रभाव का नियम गतिबिधी यानि exercise यानि अभ्यास का नियम एक तीनु थांडाइक ने सिखने के तीन सिधान दिये हैं सारी कोशल का सिखना संबंध रखता है कोगनेटिव सिखने से प्रभाव के सिखने से मोटर के नियम सिखने से इन में से सभी नियम तो दोस्तों सारी कोशल को सिखने के संबंध तो कोगनेटिव सिखने या प्रभाव सिखने या मोटर के नियम सिखने तीनों समधित हैं कुष्टन है अउंस अभ्यास का एक प्रकार जिसमें एक जटिल कोर्सल के एक या एक से अधिक भागूं से अभ्यास किया जाता है किसके रूप में जाना जाता है तो उस्थों या जाना जाता फ्रेक्ष्णाईजेसन ठीक हैं छेक milhões नेफ्स कोस्टिन है बिशेश सिच्छड बिधी का उपयोग किस पर निर्भर करता है तो दोस्तों यहां पर आपसें नमबर भी करेट हो जाएगा अध्यापक की कुशलता पर तो बिसे सिच्छ बिधी का उपयोग अध्यापक की कुसलता पर निभग करता है योग्यापक पिछड़े हुए बार्कों को ऐसे परिसितियों में लगता है जिनमें वो सफलता प्राप्त कर सके उनमें आत्मिश्वास बढ़ाता है पिछले पन के सुधार में अध्यापक की योगता और ब्योहार का भी शेज महत्वर होता है परिविच्छ का प्राथमिक ध्यान हमेशा होना चाहिए किसके उपर होना चाहिए सिखने की स्थिति पर आपसन नंबर ए यहाँ पर करेट हो जाएगा दोस्तो परिविच्छ नवीनतम सिख्छ बिधियों प्रक्रियाओं यह सहायक साधनों से अवगत कराकर तथा उनको ब्योहार में लाने के लिए प्रयास करवा सकते हैं परिविच्छ का प्राथमिक ध्यान सिखने की इसीति पर ही होना चाहिए साररिक सिख्छ के कौसल सिखने की सरोतम बिधि है इस बिधि में अध्यापक च्छा में चाहत्रों के सामने प्रियोग करके प्रदर्सन करके दिखाता है जिसे चात्रों के लिए इस थुल पदातों को समाजना वा याद करना आसान रहता है निम्नलिखित गती विधियों में से किसे एक खुला कौसल माना जाता है खेल अखाड़े में बोलिंग जंगल में पहाड़ी मोटर साइकल की सवारी कि लच्छ पर निसाना लगाने के लिए तुरिंदा जी कि एक बियान साला में जिमनास्टिक तो यहां पे क्या पुछा है? खुला कोसल माना जाता है तो क्या यहां पे खुला कोसल माना जाएगा दोस्तों? है उसे कहा जाता है तो दोस्तों यहां भी आप correct answer टिक कर दिए होंगे यहां पर क्या बोल रहा है कि एक टेस्ट है जिसमें इसकुली बच्चे को पास-पास बाधा रखा हुआ है उसको पार करते हुए जाना है दोड़ना है तो यहां पर क्या हुआ माप रहा है यहां पर उत्त होरा है चेपलता कि जान हो रहा है आपसर नंबर बबी और हो जाएगा है चर्फ्च कोसंट और हो TE-5 सारुरिक्पर D tu और करने वाला मुख्य उपागम है तो यहां पे आपसा नंबर डी हो जाएगा अंता पाठ शाला क्रिडा इस पर धाएं पाठ साला में साररिक सिच्छा के कारेकर्मों को ख्याती पजान करने वाला मुख्य उपागम है सारी सिच्छा सिच्छा का एक महत्तपूर अंग है जिसमें छात्रों के साररिक मानसिक विकास करने की मन और अन्यात्मक रूचियों को बढ़ावा दिया जाता है अता पाठ साला अंता पाठ साला क्रिडा इस पर धाएं इसकी प्रभुख उपागम है सारी सिच्छा में समय सारड़ी को प्रभावित करने वाले कारक हैं विद्यार्थियों की शंख्या उपकरण की उपलदिता वातावरर तो दोस्तों यहां पे तीनों चीज समय सारड़ी को प्रभावित करता है सारी सिच्छा में आपसा नमबर डी उप्युक्ष्ट भी करेक्ट हो जाएगा निफ्स कोच्छन है निवनिमेशी कौन सा खेल प्रसिच्छर का सिधान्त नहीं है भार की बढ़ोतरी क्रिया की मितब्याइता प्रसिच्छा की बारंबरता निरंतरता जैसा कि दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर आप तिक कर दियो होंगे तो दोस्तो आज के लिए बर्श इतना ये सभी कोस्टेंस आपको समझ में आये होंगे दोस्तो इन विडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और जादे जादे से यादे किया किजी दौस्तो जितने जितने भी टापिक अभी बचे हुए हैं आपकी सीलेबस में उन सभी टापिक को मैं पूरा करूंगी तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी वेल आइकन को फ्रेस कर लिजी जिसे जो ही मैं नया वीडियो अप्लूट करूंगी उस